हाई इस प्रवल्म को सॉल करते हैं, question क्या कहता है? A number divided by 13 leaves a remainder 1 and if the question thus obtained is divided by 5, we get a remainder of 3. What will be the remainder if the number is divided by 65? क्या कहा है? कि कोई एक number है, जब उसको 13 से divide करते हैं, तो हमें क्या मिलता है remainder? 1 मिलता है, और जो question आता है, उसको अगर हम 5 से divide करते हैं, तो हमें जो remainder मिलता है, वो क्या मिलता है? 3 मिलता है, तो हमसे कहा रहा है कि अगर जो number है, उसको अगर 65 से डिवाइड करेंगे तो remainder क्या मिलेगा तो इस तरीके के question को solve करने के लिए अगर हम माल लेगे एक सबसे least value है जिसको 13 से divide करने पर हमें remainder 1 आता है 13 से हमने divide किया remainder कितना आया 1 आया यह हमने माल दिया कि यह y times गया जो quotient है फिक है y times गया question है अब हमसे further क्या कह रहा है कि यह जो y question आया है इसको जब हम 5 से divide करते हैं तो हमें remainder कितना मिलता है 3 मिलता है तो हम क्योंकि least value find out कर रहे है तो हमने माल लिया कि यह one time गया और हमें कितनी remainder बचा 3 remainder बचा है तो यहां पे जो y की value find out करेंगे वो कितना कैसे find out करेंगे जो जितना question है question इंटू यह 5 से जो multiply किया गया है 5 से जो divide किया गया है तो 5 into 1 5 into 1 plus remainder यह हमें क्या देदेगा यह हमें y की value देदेगा और इसी तरीके से x की value find out करेंगे तो 13 कितने times किया था y times किया था और y की value क्या है 8 है तो 13 into 8 plus 1 हमें क्या देदेगा y की value देदेगा और वो क्या हो जाएगा 105 हो जाएगे अब हम से आगे क्या पूछ रहा है कि अगर जो यह value x है इसको अगर हम 65 से divide करें तो हमें क्या remainder मिलेगा तो 65 से divide करने पर आप देख पाएगे कि one time जाएगा और 45 हमें sorry 40 हमें remainder बचेगा